25 दिसंबर और 26 दिसंबर का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन दो दिनों के राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे होंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या है, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या शुभ तिथि होगी, सारी जानकारी और इससे होने वाले हर एक बदलाव के बारे में चलिए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाए चैनल के साथ। अब इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। 25 दिसंबर सोमवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस दिन रोहिणी नक्षत्र रहेगा और योग बहुत अच्छे बने हुए हैं आज। पहला योग बनेगा शुभ नाम का योग, जिसकी स्वामी होती हैं माँ लक्ष्मी, यानी माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आज आपको मिलने वाला है। चंद्रमा वृषभ राशि में है, राशि के स्वामी सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में है। अब तीन और योग बने हैं। पहला सर्वार्थ सिद्धि योग है जो पूरा दिन बनेगा, दूसरा अमृत सिद्धि योग है जो पूरा दिन बनेगा, तीसरा रवि योग है, ये भी पूरा दिन बनने वाला है। इसके अलावा आज एक ग्रह का राशि परिवर्तन भी है। शुक्र आज राशि बदलेंगे और ये आ जाएंगे यहाँ वृश्चिक राशि में। इस शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, शुक्र वृश्चिक राशि उसमें वृश्चिक राशि में आएंगे। अब 26 दिसंबर को अगर आप देखें तो देखिए ये जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और ये मार्गशीर्ष माह की पूर्णिमा तिथि है। पूर्णिमा तिथि इस वर्ष की अंतिम पूर्णिमा है। ये मृगशिरा नक्षत्र में आएगी। शुक्ल नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी माँ पार्वती होती हैं। चंद्रमा भी राशि बदल जाएंगे। चंद्रमा राशि बदलकर बुध की राशि मिथुन राशि में आ जाएंगे। सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में है और साथ में बना हुआ है रवि योग। अब ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर चलिए जानते हैं क्या कुछ खास आपके लिए इन दो दिनों में होने वाला है। तो पहले बात करेंगे 25 दिसंबर के बारे में। 25 दिसंबर का दिन कैसा है तो देखिए, स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है और अगर पहले से कुछ दिक्कतें चल रही हैं तो ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है। अपने आप को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं इस पर आपका अच्छा खासा ध्यान रहना चाहिए। तली भुनी चीज़ों से दूर रहें, एक्सरसाइज वगैरह करते रहें तो अच्छा रहेगा। आज किसी करीबी रिश्तेदार की मदद से आप अपने काम में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कर सकते हैं। कारोबार है तो वहाँ चीज़ें काफ़ी अच्छी होती हुई दिखाई दे रही हैं, जिससे आपको आर्थिक लाभ भी होता हुआ दिखेगा। और आपका जो जीवन शैली है वो जीवन शैली आज आपकी ठीक ठाक रहेगी। बस देर रात तक बाहर ना रहें तो अच्छा है, वरना आपका अगर स्वास्थ्य पहले से ख़राब है ना तो वो और ज़्यादा बिगड़ जाएगा। आज नए विचार होंगे जो फ़ायदेमंद साबित होंगे। इस राशि के जातकों के लिए अपने खुद के लिए समय होगा, समय का उपयोग करें। अपने जो शौक़ हैं उनको पूरा करने में आप इस समय का उपयोग कर सकते हैं। कुछ अच्छी चीज़ें कर सकते हैं, कोई किताब पढ़ सकते हैं, पसंदीदा म्यूज़िक सुन सकते हैं, यानी जो आपको अच्छा लगता है वो चीज़ें आप कर सकते हैं।
धन संपत्ति के मामले में मैं आपको बताऊं, बहुत अच्छा दिन है। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है और शादीशुदा नज़रिए से अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज आपके पिता कुछ सलाह मशवरा आपसे कर सकते हैं, जिससे आपके मन को भी हल्का लगेगा और आपको काफ़ी अच्छा लगेगा उनके साथ बात करके। अपने जीवन साथी के सहयोग से जिस भी काम को करेंगे उसमें आपको सफलता ज़रूर हासिल होगी। तो उनके साथ मिलकर अपने किसी काम को निपटा सकते हैं। शाम का समय आपके अपने किसी पुराने मित्र से मिलकर प्रसन्नता का है और अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आज आपको कोई एक्स्ट्रा काम भी सौंपा जा सकता है जिसे आपको पूरे ध्यान से करना होगा, वरना आपके अधिकारियों की नज़रें आप पर रहेंगी और काम पूरा नहीं हुआ तो उनके कोप का भाजन भी करना पड़ सकता है, तो थोड़ा ध्यान रखें, जिसके कारण आपकी तरक्की भी रुक सकती है। तो अपने काम पर फोकस करें, सबसे पहले अपने काम पर फोकस करें, उसके बाद चीज़ बाकी चीज़ों पर आपको ध्यान देना है। अब देखिए, योग तो इस दिन बहुत सारे बने हैं, सर्वार्थ सिद्धि, अमृत सिद्धि, शुभ योग और साथ में रवि योग और एक ग्रह का राशि परिवर्तन भी है। तो ये आपके आत्मविश्वास को बढ़ाने का काम करेंगे। जिन चीज़ों को करने के आप इच्छुक हैं उन चीज़ों की तरफ आप ध्यान देंगे। आपकी जो स्पष्ट और गहरी सोच है वो आपकी मुश्किलों से पार पाने में आपकी मदद करेगी। मुश्किल से मुश्किल काम हो उसको आप आसानी से कर पाएंगे। तो इस अवसर का लाभ उठाएं। अगर आप कोई मीटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो दोपहर का समय रखें, दो बजे से चार बजे तक का। कोई इम्पोर्टेंट काम करना चाहते हैं तो ये दोपहर का समय रखें, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण समय रहेगा। और सी ग्रीन कलर पहने, सी ग्रीन कलर, समुद्र जैसा हरा रंग आपके लिए आज शुभ है, शुभता को बढ़ाने वाला रहने वाला है। चलिए अब 26 दिसंबर की बात करते हैं। 26 दिसंबर का दिन अपने आप में खास दिन है क्योंकि ये पूर्णिमा का दिन है। मार्ग शीर्ष माह की पूर्णिमा है और इस वर्ष की अंतिम पूर्णिमा रहेगी। पूर्णिमा का जो दिन है ये भगवान विष्णु की पूजा, माँ लक्ष्मी की पूजा करने का दिन है। कई शुभ संयोग इस दिन बन रहे हैं और देखिए इस माह की ये पूर्णिमा बहुत ही ज़्यादा शुभ भी मानी जाती है। और इस दिन अगर आप पूजा आराधना करते हैं या फिर देखिए सत्यनारायण की कथा पढ़ना या सुनना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस सत्यनारायण की कथा आप ज़रूर पढ़ें या सुने भी, तो इससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा, आपके घर में खुशहाली रहेगी और हर एक इच्छा आपकी पूरी होगी। और राशि की अगर हम बात करें, राशिफल की बात करें तो चंद्रमा राशि बदलकर मिथुन राशि में आ चुके हैं आपके ग्यारहवें भाव में, जो कि लाभ का भाव होता है। लाभ के भाव में चंद्रमा है और ये चंद्रमा की स्थिति दिन को शानदार बनाने वाली है। भगवान हनुमान का, बजरंग बली का सपोर्ट आपको मिलेगा।
जो किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग चाहते थे उनको उनका सहयोग मिलेगा। कोई काम अटका हुआ था, गवर्नमेंट काम, सरकारी काम, तो उनके सहयोग से वो कार्य भी आपका पूरा हो जाएगा। अगर जीवन साथी के साथ अनबन चल रही थी तो समाप्त हो जाएगी। रिश्तों में एक नयापन देखने को मिलेगा। दिमाग में नए नए विचार आएंगे। लेखन का कार्य कर रहे हैं तो लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करने वाले हैं। आज व्यर्थ की बातों में उलझने से बचें और लव मेट्स एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे तो अच्छा है। अचानक से लाभ के योग बन रहे हैं जिससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। जीवन साथी को खुश करने के लिए आज कोई अच्छी सी योजना भी बना सकते हैं। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए दिन अच्छा है। किसी भी कारणवश यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपके प्रियजन आपसे मिल सकेंगे। अब इस दिन देखिए अपने काम को लेकर आपके मन में बड़ी खुशी रहेगी कि आपने मेहनत की और मेहनत का फल मिला। जो कर्मचारी हैं वो भी खुश रहेंगे। अगर आपके मन में किसी इनाम की उम्मीद है तो आपकी मेहनत से वो भी प्राप्त हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ मिलते ही और आलसी हो जाएं। तो अब इससे आपको अपने प्रयासों को डबल करना चाहिए ताकि आगे आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकें। अगर आप व्यापार करते हैं तो भी आपके लिए बहुत बढ़िया दिन है, क्योंकि यहाँ संकेत दिख रहे हैं आपके लिए अच्छे अच्छे आपके कामकाज के, समस्याओं के दूर होने के। और व्यापारियों के लिए अपने करियर में कुछ अच्छे विकल्प भी खुलते दिख रहे हैं, जिससे आपके पास कुछ नए आइडियाज़ होंगे, कुछ नए संपर्क होंगे, नए संपर्कों को आप ढूंढेंगे और जब आप किसी चीज़ की तलाश करते हैं तो वो आपको ज़रूर मिलती है, वो तलाश आपकी ज़रूर पूरी होती है। चंद्रमा की स्थिति शुभ है, दिन भी शुभ है, इसलिए चीज़ें भी आज आपके जीवन में शुभ ही होने वाली हैं। पारिवारिक जीवन अच्छा है, दाम्पत्य जीवन, प्रेम जीवन, ये सभी चीज़ें आज आपके लिए आपके फेवरेबल होने वाली हैं, अच्छी होने वाली हैं। अब इस दिन देखिए आपको क्या करना है, माँ लक्ष्मी की आराधना करें, साथ में भगवान विष्णु की भी आराधना करें तो अच्छा है। बाकी मैं उपाय बताई चुकी हूँ कि इस पूर्णिमा के दिन आपको सत्यनारायण की कथा ज़रूर पढ़नी है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।